Hello students, welcome to the Gyan Ganga Academy's interactive classes. यह हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक रिमझिम है और आज का हमारा टॉपिक है चैप्टर एट कौन। यह एक कविता है जो कि लिखी है सोहनलाल द्विवेदी ने। यह कविता एक ऐसे जीव के बारे में है जो घर में बहुत से सामानों को कुतर देता है। कभी चप्पल कुतर देता है, कभी बटन, कभी कुर्ता, कभी रस्सी, कभी पोथी और हर चीज को कबाड़ बना देता है। ऐसा कौन सा जीव है? कवि बड़ी चालाकी से उसके बारे में बात नहीं करता, परंतु इशारों में वह बात समझा देता है। चलिए पढ़ते हैं और इस कविता का आनंद लेते हैं। जिस कविता, इस कविता का नाम है कौन और इसके रचयिता, कविता के हैं रचयिता सोहन लाल द्विवेदी। कविता है। अब अगर आप इस पेज को देखेंगे चारों तरफ से तो जो इस कविता में आपको देख पढ़ने को मिलेगा वो आपको किनारे किनारे चित्र आपको यहाँ पर इसके तरफ देखने को मिल जाएंगे। राइट स्टूडेंट्स, अब चलिए पढ़ते हैं इसको। कौन, किसने बटन हमारे कुतरे, किसने स्याही को बिखराया, कौन चट कर गया दुबक कर, घर भर में अनाज बिखराया, दोना खाली रह गया, रखा रह गया, दोना खाली रखा रह गया, कौन ले गया उठा मिठाई, दो टुकड़े तस्वीर हो गई, किसने रस्सी काट बहाई। कभी कुतर जाता है चप्पल, कभी कुतर जूता है जाता, कभी खलीता पर बन आती, अनजाने पैसा गिर जाता। ने जिल्द काट डाली है, बिखर गए पोथी के पन्ने, रोज टांगता धो धो कर मैं, कौन उठा ले जाता छन्ने। कुतर कुतर कर कागज सारे, रद्दी से घर को भर जाता, कौन कबाड़ी है जो कूड़ा, दुनिया भर का घर भर जाता। कौन रात भर गड़बड़ करता, हमें नहीं देता है सोने, खुरखुर करता इधर उधर है, ढूंढा करता छिप छिप कोने, रोज रात भर जागता रहता, खुरखुर इधर उधर है धाता, बच्चों उसका नाम बताओ, कौन शरारत यह कर जाता। कैसी लगी कविता? बढ़िया है ना? चलिए इसे समझने का भी प्रयास करते हैं कि कवि कहना क्या चाह रहा है। कवि पूछ रहा है कि कौन है ऐसा जीव, कौन है जिसने बटन हमारे कुतर दिए हैं। अब कुतरने से ही आपको अंदाजा तो लग गया होगा कि किस जीव के बारे में बात कर रहा है, लेकिन फिर भी वो नाम नहीं बता रहा है। और क्या कह रहा है कवि कि परेशान है, कोई है जो उसके बटन कुतर कर चला जाता है और जो स्याही है उसकी कलम की, वो सारी की सारी बिखेर देता है, बिखराया, बिखेर देता है, गिरा देता है। और कौन चट कर जाता है, दुबक कर मतलब छुप करके घर भर में अनाज बिखराया। और ऐसा कौन है जो चुपचाप करके चट कर जाता है घर के खाने पीने को, और या फिर क्या करता है जगह जगह बिखेर भी देता है है ना। वो कहता है कि दोना खाली, जिस दोने में मिठाई रखी थी, मिठाई गायब है, सिर्फ दोना रह गया है। और एक जो तस्वीर जो खूंटे पर टंगी थी रस्सी से, वो रस्सी किसी ने काट दी है और तस्वीर नीचे गिरकर दो टुकड़े हो गई है। कभी वो चप्पल कुतर जाता है, कभी जूता कुतर जाता है, और कभी कभी खलीता, खलीता मतलब होता है थैली, या जेब को भी कहीं कहीं पे खलीता बोला जाता है, लेकिन यहाँ पर है थैली। थैली पर बनाती है, कभी कभी थैली काट देता है और अनजाने में क्या होता है कि आप उसमें पैसा रख देते हैं उस थैली में और वो पैसा कहीं गिर जाता है। अब वो आगे पूछते हैं किसने जिल्द काट डाली है और किसी ने पोथी, पोथी क्या होती है, किताब, किसी ने किताब की जो जिल्द है वो काट डाली है और सारे बिखर गए हैं, मतलब फैल गए हैं, जो पोथी के जो किताब के पन्ने हैं वो इधर उधर बिखर गए हैं। रोज टांगता धो धो कर मैं, और मैं रोज धो धो कर उसे टांग दिया करता हूँ। किसको? छन्ने को। छन्ने क्या होता है, भाई महीन सा पतला सा कपड़ा होता है जो कि आटा छानने के या मैदा छानने के काम में आता है। तो कौन उठाकर ले जाता है मुझे समझ में नहीं आता है। मैं रोज उसको खूंटे पर या उसे धोती को सुखाने के लिए टांगता हूँ। कवि सोहनलाल द्विवेदी जी आगे कहते हैं कि कुतर कुतर कर कागज सारे, सारे के सारे कागज जो हैं उन्हें कुतर कुतर कर रद्दी से घर को भर जाता। रद्दी कूड़े कबाड़ से ना, उस कूड़े से वो पूरे घर को भर देता है। ऐसा कौन कबाड़ी है वो जो कूड़ा, इतना कूड़ा दुनिया भर का उसके घर में भर के चला जाता है। कहता है कौन है जो रात भर गड़बड़ करता है, हमें सोने भी नहीं देता, खुर खुर आवाज करता रहता है, इधर उधर को ढूंढता ढूंढा करता है छिप छिप कोने, और कोने कोने में कुछ ना कुछ सामान वो ढूंढता रहता है कि कुछ उसे मिल जाए, काटने को, खाने को, कुतरने को, कुछ भी। रोज रात भर जागता रहता, रोज रात को पूरी रात भर जागता रहता है, इधर उधर भागता रहता है। धाता मीन्स भागते रहना, खुर खुर खर खर की आवाज करता रहता है। बच्चों उसका नाम बताओ, अगर तुम समझ गए हो तो उसका नाम बताओ, कौन शरारत यह कर जाता, कि एक शरारत कौन करता है, अगर तुम जान गए हो तो बताओ। तो कैसी लगी है कविता? बढ़िया है ना?
इसे अच्छे से लर्न करेंगे, राइट। चलिए कुछ अभ्यास प्रश्न है वो करते हैं। कविता से कविता पढ़कर बताओ कि वह शरारती जीव घर में कहाँ कहाँ गया। कहाँ कहाँ गया भाई वो? हर जगह, कभी कमरे में, है ना, कभी कभी रसोई में, कभी स्टोर रूम में, है ना। अगला, किस तरह की चीजों को, किस तरह की चीजों का सबसे ज्यादा नुकसान हुआ? लगभग सभी चीजों को, किताबें, जूते, चप्पल, कपड़ा, सभी कुछ ऐसा है जिसको उसने नुकसान पहुंचाया होगा। कविता में बहुत से नुकसान गिनाए गए हैं। तुम्हारे हिसाब से इनमें से कौन सा नुकसान सबसे बड़ा है और क्यों? मेरे ख्याल से तो सबसे बड़ा नुकसान पोथी या किताब के फाड़ने से कहा जा सकता है। तो किसी के लिए थैली को कुतर देना काफ़ी बड़ा नुकसान कहा जा सकता है, क्योंकि उसमें रखा हुआ पैसा जो है वह गिर जाएगा, है ना। नेक्स्ट, इस कविता में किसकी शैतानियों की बात कही गई है? तुमने कैसे अनुमान लगाया? तो किसके बात है? अनुमान हमने लगा लिया था कि ये जरूर चूहे की कारस्तानियाँ हो सकती है, चूहे के बारे में हो सकता है, क्योंकि जितनी भी बातें हैं ये कम से कहीं ना कहीं हमारे घरों में भी होती हैं और ये करने वाला कौन है? चूहा होता है, राइट। कभी कुतर जाता है चप्पल। शरारती जीव ने बहुत सारी चीज़ों को कुतरा, बिखराया और काटा। अब तुम बताओ कि किन किन चीज़ों को कुतरा जा सकता है, बिखराया जा सकता है, काटा जा सकता है। अब कुतरने के लिए तो कुछ भी कुतरा जा सकता है, कपड़ा है, कागज़ है और लकड़ी का कोई भी टेबल हो सकता है, है ना। बिखराया जा सकता है अनाज, चीनी, है ना, चावल। काटा जा सकता है, जूते काट दिए, रस्सी काट दी, है ना, इस तरीके से आप लिखेंगे। नेक्स्ट, कबाड़ का हिसाब। कबाड़ी क्या क्या सामान खरीदते हैं? जो भी आपको लगता है भाई, कुछ भी, प्लास्टिक, लोहा, कांच, बोतल, चप्पल, कुछ भी। तुम्हारे घर के सामान, तुम्हारे घर से सामान ले जाकर कबाड़ी उसका क्या करते हैं? भाई वो उसको किसी बड़े कबाड़ी को बेच देते हैं। पता करो कि पुराना अखबार या रद्दी किस भाव में बिकते हैं। पुराना अखबार या रद्दी लगभग दस या ग्यारह रुपए के आसपास बिकते हैं। अगर कबाड़ी तुम्हारे घर का कबाड़ ना खरीदे तो क्या होगा? अगर कबाड़ी हमारे घर का कबाड़ ना खरीदे तो हमारे घर में एक दिन कबाड़ का बहुत ज़्यादा बड़ा ढेर हो जाएगा। और या फिर हमें उस कबाड़ को बार बार जलाना पड़ेगा। यही होगा। गुड। घुसपैठ। तुम्हारे घर में भी यदि यह शरारती जीव है या उसकी फौज घुस गई है तो पता करो कि उससे कैसे निपटा जाता है। भाई घुस गई है, अगर घुस जाती है तो क्या करते हैं भैया? तो चूहेदानी आती है, उसको पकड़ते हैं, उसमें रखते हैं, या फिर कुछ लोग चूहों को खाने में, कुछ रोटी वोटी में या किसी आटे की गोलियों में चूहे मारने की दवाई आती है, वो मिलाकर भी उन्हें छुटकारा पा लेते हैं। इस शरारती जीव के अलावा और कौन-कौन से जीव तुम्हारे घर में घुस जाते हैं? ये प्रश्न आप स्वयं करेंगे। भाई छिपकली है, मच्छर है, है ना, मेंढक भी है, कभी-कभी चुचंदर है, ऐसे जितने भी जो प्राणी आपके घर में घुसते हैं, चींटियां हैं, आप उनको यहाँ पर लिख सकते हैं। बूझो, नीचे लिखी कविता की पंक्तियां पढ़ो। जिन शब्दों के नीचे रेखा खींची है उसका अर्थ आपस में चर्चा करके बताओ। पहला, कभी खलीता पर बन आती, अनजाने पैसा गिर जाता। खलीता मतलब पोटली या जेब भी, वैसे पोटली कहेंगे हम यहाँ पर। रोज टांगता धो धो कर मैं, कौन उठा ले जाता छन्ने। छन्ने पतला सा महीन सा कपड़ा होता है जो कि छानने के काम आता है। रोज रात भर जागता रहता, रोज रात भर जागता रहता, खुरखुर इधर उधर है धाता। धाता मतलब दौड़ना। राइट स्टूडेंट्स, तो ये थी हमारी कविता कौन, जो कि एक चूहे के बारे में है, और इसकी एक्सरसाइजेस मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अच्छे से पढ़ेंगे, घर पे रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे। Good day.
I hope you enjoyed our video. Thanks for being with us.